नमस्कार मित्रों, आज के सेशन में हम भंडागार और भंडागारण के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। हमारे देश में अधिकांश कृषि वस्तुओं का उत्पादन एक खास महीने में होता है, जबकि उसकी खपत पूरे वर्ष भर चलती रहती है। इस प्रक्रिया के कारण कृषि वस्तुओं के उत्पादन के लिए हमें भंडागार और भंडागारण की आवश्यकता महसूस होती है। हाल के वर्षों में भारत में कुछ ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिसके कारण भंडागारों की ज्यादा आवश्यकता महसूस हो रही है। हमने रिटेल सेक्टर में 100% फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की मंजूरी दी है। वर्ष 2007 में warehousing development and regulation authority act pass किया गया। वर्ष 2013 में खाद्य सुरक्षा कानून लागू किया गया। सरकार की तरफ से बैंकों को कृषि विषयक और कृषि संबंधित अधिक से अधिक ऋण देने की सलाह दी जा रही है। इन सभी कारणों से देश में भंडागार की ज्यादा से ज्यादा आवश्यकता महसूस की जा रही है। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि भंडागार आखिर है क्या। भंडागार से हमारा अर्थ कि एक ऐसे स्थान विशेष से है जहां पर कृषि उत्पादित वस्तुओं को अधिक से अधिक संख्या में लाकर जमा किया जाता है। भंडागार का अर्थ वैज्ञानिक पद्धति पे तैयार एक ऐसे ढांचे से भी है जिसका उपयोग भंडारित वस्तु की मात्रा और गुणवत्ता लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए की जाती है। इसी तरह हम भंडागारण को भी परिभाषित कर सकते हैं। भंडागरण के काम में बहुत सारे कामों का समावेश होता है। इसका सबसे पहला काम भंडारित वस्तुओं की मात्रा और गुणवत्ता को बरकरार रखना है। इस जिम्मेवारी को निभाने के लिए अनेकों तरह के उपाय हाथ में लिए जाते हैं। कीटनाशक दवाइयों का उपयोग किया जाता है, कीटनाशक गोलियों का उपयोग किया जाता है, चूहों और पक्षियों से संग्रहित माल को बचाया जाता है और धुआं जैसे प्रयोगों को शामिल किया जाता है। भंडागरण में अनेक तरह के काम शामिल हैं। इसमें सबसे पहला है भंडागार करने हेतु वस्तुओं को प्राप्त करना, प्राप्त करने के बाद उन्हें समुचित स्थान पर संग्रहित करना, उन्हें मांग के अनुसार पुनः मिश्रण करना और रीपैकेजिंग करना, सामग्री को सही स्थान पे, सही समय पे वितरण की व्यवस्था के साथ पहुंचाना। इसके लिए हमें परिवहन की भी ज़रूरत महसूस होती है। भंडागार के काम में माल को भंडागार में रखते समय और भंडागार से निर्गत करते समय उसका रिकॉर्ड रखना भी शामिल होता है। इसमें वित्त की भी व्यवस्था का कार्य शामिल है। भंडागारों को हम वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला वर्गीकरण भंडारित वस्तुओं की भंडारित वस्तुओं की जो नेचर है उसके आधार पर करते हैं। इसके आधार पर हम भंडागार को सामान्य भंडागार, विशेष वस्तुओं का भंडागार और शीत भंडागार में वर्गीकृत करते हैं। सामान्य भंडागार वो होते हैं जिसमें हम किसी भी तरह की वस्तुओं का संग्रह कर सकते हैं, जिसमें इसमें हम खाद्यान्न, कीटनाशक दवाई या कोई औद्योगिक वस्तुओं की उत्पादित वस्तुओं को भी हम इसमें शामिल, इसमें रख सकते हैं। विशेष वस्तुओं का भंडागार भंडारित वस्तुओं की नेचर, उसके स्वभाव, उसके गुणों के आधार पर किया जाता है। जैसे कपास के लिए भंडागार, मसालों के लिए भंडागार, तंबाकू के लिए भंडागार और ज्वलनशील वस्तुओं के लिए भंडागार। शीत भंडागार में शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुएँ जैसे कि फल, सब्ज़ी, दूध और मांस मछली का भंडागार किया जाता है। लंबे समय तक भंडारित वस्तुओं की गुणवत्ता को सुरक्षित रखने के लिए एक विशेष तरह के तापमान की व्यवस्था की जाती है। स्वामित्व के आधार पर भी हम भंडागारों को पुनः वर्गीकृत कर सकते हैं। स्वामित्व के आधार पर भंडागारों को निजी भंडागार, सरकारी भंडागार, सहकारी भंडागार और बद्ध भंडागारों में वर्गीकृत किया गया है। निजी भंडागार निजी मालिकों, कंपनी या ऐसे फर्मों के पास होते हैं जो इन भंडागारों का उपयोग अपनी वस्तुओं या अपनी उत्पादित वस्तुओं को रखने के लिए करते हैं। अगर किसी खास समय में भंडागार का उपयोग ना हो रहा हो तो उसका स्पेस रेंटल बेसिस पे दूसरे को दिया जा सकता है। सरकारी भंडागार अधिकांशतः केंद्र सरकार और राज्य सरकार या इससे संबंध विभागों के पास होती है। इसका उपयोग केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा किसानों से खरीदी हुई वस्तुओं के संग्रह के लिए किया जाता है। इसके अलावा हमारे देश में सहकारी भंडागार भी पाए जाते हैं। गाँव के स्तर पे, जिला के स्तर पे और राज्य के स्तर पे सहकारी क्षेत्र में भंडागार पाए जाते हैं। इन भंडागारों में किसानों से खरीदा हुआ सामान संग्रहित किया जाता है। आखिरी जो वर्गीकरण है, वह बद्ध भंडागार का है। यह बद्ध भंडागार अधिकांशतः समुद्र के किनारे या हवाई अड्डों के नजदीक पाए जाते हैं। यह कस्टम विभाग द्वारा संचालित होता है। कस्टम विभाग अपने यहाँ से माल को क्लियर करने से पहले इन भंडागारों में माल को संग्रह करके रखता है। मित्रों, अब हम भंडागार रसीद के बारे में आपको बताते हैं। भंडागार रसीद अधिकृत व्यक्ति द्वारा भंडागार के लिए जमा करने वाले व्यक्ति को जारी किया जाता है। यह एक कानूनी दस्तावेज है। सेल्स ऑफ गुड्स 1930 के अंतर्गत यह दस्तावेज यह बताता है कि भंडारित वस्तु का मालिक कौन है। भंडागार रसीद में अनेक तरह की सूचनाएँ दी हुई रहती हैं। कुछ प्रमुख सूचनाओं का उल्लेख हम आपके सामने कर रहे हैं। इस रसीद में रसीद की क्रम संख्या होगी, भंडागार का नाम होगा, भंडागार का लाइसेंस नंबर होगा, वह लाइसेंस नंबर कब तक वैध है इसकी जानकारी होगी। इस भंडागार रसीद में जमाकर्ता का नाम और पता होगा, जमा की हुई वस्तु की पूर्ण विवरण होगी, वस्तु का नाम क्या है, उसकी मात्रा क्या है, उसका श्रेणीकरण क्या है, उसकी वर्गीकरण क्या है, क्योंकि यह ज्यादा महत्व होता है। साथ में भंडागरण की दरें भी दी हुई होती हैं। भंडारित वस्तु की मार्केट कीमत के आधार पर कुल कीमत क्या है यह भी भंडागार रसीद में शामिल किया हुआ होता है। साथ में भंडारित वस्तुओं की बीमा की भी जानकारी दी हुई होती है। भंडागरण रसीद मित्रों दो तरह की होती है। पहले को हम लोग non negotiable ware house receipt यानी कि अपराक्रम्य भंडार भंडागार रसीद कहते हैं। दूसरे को हम लोग निगोशिएबल Ware house रिसिप्ट यानी कि परक्राम्य भंडागार रसीद कहते हैं। जो non negotiable ware house receipt होता है वह एक बार जिस व्यक्ति को जारी किया जाता है वही व्यक्ति भंडागार से माल वापस ले सकता है। किसी भी कंडीशन में non negotiable ware house receipt एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को हस्तांतरित नहीं किया जा सकता है।
Ware house receipt को निगोशिएबल बनाने के लिए वर्ष 2007 में Warehouse Regulation and Development Authority Act पारित किया गया। इस एक्ट के पारित करने के बाद भंडागर रसीद परक्राम्य हो गया, यानी कि निगोशिएबल हो गया। अब निगोशिएबल Ware house रसीद जिस व्यक्ति को जारी किया जाता है, वह व्यक्ति हस्तांतरित कर सकता है उस Ware house रसीद के पीछे पृष्ठांकित करके, यानी कि निगोशिएबल Ware house रसीद एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक हस्तांतरित किया जा सकता है। जिस व्यक्ति को यह Ware house रसीद हस्तांतरित किया जाता है, वही व्यक्ति उस Ware house रसीद का असली मालिक होता है और वह व्यक्ति भंडागार में जमा वस्तु को बाहर लेने का मालिकाना हक प्राप्त कर लेता है। भंडारित वस्तु का जो मूल्य है वह भंडागार रसीद पे अंकित होता है। इस अंकित मूल्य के आधार पे जमाकर्ता बैंक से ऋण ले सकता है। जमाकर्ता भंडारित व्यक्ति भंडा, भंडारित वस्तु को ऋण लेने से पहले जो भंडागार की रसीद है वो बैंक के नाम पे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के अंतर्गत में पृष्ठांकित करके उसको हस्तांतरित कर देता है। मित्रों, अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि संपार्श्विक प्रबंधन यानी कि Collateral Management क्या है और इसके अंतर्गत किन-किन कार्यों का समावेश होता है। मित्रों, संपार्श्विक का अर्थ अग्रिम ऋण के लिए रखी गई गिरवी वस्तु से है। यह गिरवी वस्तु भंडागार में रखी हुई होती है। संपार्श्विक प्रबंधन में निम्नलिखित कामों का समावेश होता है। इसमें भंडारण और माल की सुरक्षा शामिल है। इसमें परीक्षण और प्रमाणन शामिल है। मूल्य जोखिम प्रबंधन है। मूल्य जोखिम को कम करने के लिए हेजिंग करना है, साथ में बाजार संबंधित विकास करना है और इसमें इंश्योरेंस संबंधित भी जानकारी दी जाती है। अब हम इनके अंतर्गत आने वाले कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं के बारे में हम आपको बताते हैं। भंडारित वस्तु की माल की सुरक्षा हमारे लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और इसके लिए भंडारण की वैज्ञानिक पद्धति अपनाई जाती है। परीक्षण और प्रमाणन समय-समय पे किया जाता है ताकि समय के अंतराल में हम भंडारित वस्तु की गुणवत्ता के बारे में जान सकें और जहाँ से गुणवत्ता का ह्रास होना शुरू हो रहा हो वहाँ पे हम उसका प्रबंधन कर पाएँ।
साथ में मूल्य जोखिम प्रबंधन के लिए भी हम लोग प्रयास करते हैं, क्योंकि संपार्श्विक मूल्य में बाजार की मांग और पूर्ति के अनुसार उसके मूल्य में उतार चढ़ाव होते रहता है। लेकिन जो भंडारित वस्तु है, जो संपार्श्विक है, जो कोलेट्रल है, उसके मूल्य के जोखिम को कम करना यह Collateral Management का एक हिस्सा है। इसको कम करने के लिए एक मूल्य पूर्वानुमान मॉडल डेवलप करने की जरूरत होती है, जिससे कि आने वाले समय में जोखिम का पूर्वानुमान लगाया जा सके। इस मॉडल को डेवलप करने के लिए स्थानिक मूल्य, भावी मूल्य, बाजार में आवक और उस समय सरकार की जो नीति है, इन सभी चीजों का समावेश करना पड़ता है। मूल्य जोखिम को कम करने के लिए हेजिंग करना पड़ता है। हेजिंग के द्वारा हम भविष्य में जो मूल्य का जोखिम है उसको हम कम करते हैं। इससे मूल्य में जो उतार चढ़ाव है इसका कम असर संपार्श्विक पे पड़ता है। बाजार संबंधित विकास करने के लिए संपार्श्विक प्रबंधन के अंतर्गत क्रेता और विक्रेता को एक जगह पे इकट्ठा किया जाता है ताकि पूर्व निर्धारित क्रय विक्रय का आयोजन किया जा सके। और इन सभी को करने के लिए हम लोग बीमा पे भी जोर देते हैं, क्योंकि जो संपार्श्विक रखा हुआ है उसको किसी भी तरह की, जैसे आग से, चोरी से या किसी भी तरह से कोई नुकसान न पहुंचे। भंडागार रसीदों का गैर मूर्तिकरण करना बहुत ही जरूरी हो गया था, क्योंकि मूर्तिकृत भंडागार रसीद की कुछ खामियां थी। यह खामी ऐसी थी कि मूर्तिकृत यानी कि मेटलाइज Ware house रिसिप्ट के चोरी होने का डर बना रहता था, इसके नष्ट होने का डर बना रहता था, इसमें किसी भी तरह के जालसाजी होने का डर था। साथ में अगर भंडारित माल को छोटे-छोटे टुकड़ों में बेचने की आवश्यकता हुई तो उसमें समस्या होती थी, उसमें दिक्कत होती थी। इसीलिए व्यक्ति को सुविधा देने के लिए, जिस व्यक्ति ने भंडार में माल रखा है उसको सुविधा देने के लिए जो भंडागार रसीद है उसका गैर मूर्तिकरण किया गया ताकि रसीद को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक आसानी से पहुंचाया जा सके। रसीद के गैर मूर्तिकरण को उसी तरह किया जाता है जिस तरह बीएसई और एनएसई में जो दर्ज कंपनियां हैं उन कंपनियों का शेयर गैर मूर्तिकरण किया जाता है।
इस काम को करने के लिए हमारे देश में एनएसडीएल और सीडीएसएल जैसी कंपनियाँ मौजूद हैं। अभी हमारे देश में कृषि उत्पादों का भावी बाजार तैयार हो गया है और इस भावी बाजार को भंडागार से जोड़ने के लिए भंडागार रसीद का गैर मूर्तिकरण करना बहुत ही जरूरी हो गया था। अभी हमारे देश में multi commodity exchange, national multi commodity exchange, national commodity and derivative exchange जैसी नेशनल लेवल की संस्थाएँ इस तरह की सुविधाएँ दे रही हैं। इन सुविधाओं को पूर्ण रूप से हासिल करने के लिए हमें भंडागार रसीद के गैर मूर्तिकरण की आवश्यकता महसूस हुई। मित्रों, आज हमारे देश में कृषि का ज्यादा से ज्यादा उत्पादन हो रहा है। आज हमारे देश में कृषि उत्पादों का भावी बाजार तैयार है, तो इनका पूरा लाभ लेने के लिए हमें देश में भंडागार की जरूरत है, वैज्ञानिक पद्धति पे भंडागार की जरूरत है, भंडागारण की विशेष सुविधाओं की जरूरत है, ताकि हमारे देश के किसान, हमारे व्यापारी, हमारे एक्सपोर्ट हाउस, हमारी देश की कंपनियाँ हमें हमारे इस जो भावी बाजार है इसका संपूर्ण लाभ ले पाए। तो इस तरह मित्रों, आज के सेशन में हमने भंडागार और भंडागारण से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बिंदुओं के ऊपर जानकारी हासिल की। अगर आप इससे भी ज्यादा ज्यादा जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो कृपया MANAGE के वेबसाइट पे जाएँ अथवा MANAGE के द्वारा जारी किए गए जो स्टडी मटेरियल है उसको आप पढ़ें। मैं समझता हूँ इस तरह हमने आपको भंडागार और भंडागारण से संबंधित महत्वपूर्ण पहलुओं से अवगत कराया है। जय हिंद, have a nice day.